नहीं मायने रखता है जो किस पार्टी से है किस पार्टी से है। जो हमारी education की बात करे स्वास्थ्य की बात करे।
अब बीस बीस हज़ार पच्चीस पच्चीस हज़ार से आप अपने क्षेत्र में पीछे हैं तो कहाँ से चुनाव जीतिएगा?
अरुण जी काम नहीं किए हैं क्या यहाँ पे?
नहीं सर काम तो नहीं कुछ नहीं किया।
तो ऑप्शन में किसको देख रहे हैं दो हज़ार पच्चीस के विधानसभा चुनाव में यहाँ
बहुत बार स्टेडियम के लिए मांगे सांसद विधायक कितना आया मंत्री संतरी सब कोई कुछ नहीं किया।
हम्म अच्छा।
हाई स्कूल का वो अब हाई स्कूल हो गया है।
हम्म हम्म
वहाँ पे अभी तक दसवीं का शिक्षक और क्लास नहीं चालू हुआ न भवन बना है।
हम्म 2025 विधानसभा चुनाव का आगाज कभी भी हो सकता है और कभी भी ऐलान हो सकता है। उसको लेकर सभी पार्टियां तैयारी में लग चुकी हैं और जो निर्दलीय प्रत्याशी भी हैं वो भी तैयारी में लगे हुए हैं। इसको लेकर अभी हम निकले हुए हैं झंझारपुर लोकसभा के खजौली विधानसभा में और मधुबनी जिला हुआ। हम कुछ लोगों से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि यहाँ पे 2015 में भी चुनाव हुआ bihar vidhan sabha का 2020 का भी bihar vidhan sabha का चुनाव हुआ। इस चुनाव में जो प्रत्याशी जीते, क्या काम किए यहाँ पर जनता के लिए, उन्होंने क्या कुछ किया, क्या नहीं किया। 2015 में यहाँ से राजद चुनाव जीतता है और 2020 में bjp के प्रत्याशी यहाँ से चुनाव जीत जाते हैं अरुण जी।
कृष्ण कुमार यादव।
राधे कृष्ण खजौली विधानसभा हुआ।
जी।
यहाँ से दो बार bjp दो हज़ार बीस में और 2015 में rjd. कुछ काम किए हैं ये लोग जीतने के बाद?
काम किए होंगे तो आप तो आइए होइएगा देखे होइएगा गाड़ी रोड कैसे बना हुआ है।
वो सब तो देखे ही हैं हम।
हाँ तो इसी से हाँ हाँ तो इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए ना कितना विकास हुआ है।
शहर में ट्रैफिक की समस्या उतना ही है।
विकास तो आदमी विधायक से क्या मांगेगा? थोड़ी ना कहेगा हमको दो किलो चाउर दे दीजिए खाने के लिए।
हम्म
रोडे ना माँगता है जी। रोड माँगता है कोई भवन दे दे स्वास्थ्य केंद्र सही हो।
हम्म
आम पब्लिक का तो विधायक से यही काम है वो कोई काम तो होता नहीं है।
हम्म।
तो क्या विकास करेगा? कोई विकास कुछ नहीं।
तो विकास कुछ नहीं हुआ है।
सब वोट के टाइम में आता है एकदम बाबू भैया करके नाना बाबा दादा करके अपन ले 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 लेता है।
यहाँ पे मुस्लिम और यादव तो कोर वोटर है ना यहाँ पे।
हाँ हाँ।
और मुस्लिम यादव जिसको वोट देगा वो तो जीत ही जाएगा यहाँ पे।
ये यहाँ से देखिए यहाँ से हम हर वक्त हमेशा से यहाँ rjd लीड करता रहता है इस panchayat हमारे panchayat.
मुस्लिम और यादव कोर वोटर है यहाँ पे, अहम भूमिका है उस जाति का।
हाँ हाँ हाँ।
बाद में पासवान और और भी जाति के लोग हैं।
हाँ होता है लेकिन मेरे panchayat में जहाँ तक का बात है जहाँ मेरे panchayat में rjd लीड कर जाता है चाहे दो ही हज़ार तो हो लेकिन हर हर साल वो लीड करता है यहाँ से।
rjd लीड अच्छा। हम्म
लेकिन यही है कि जी यहाँ लीड करता है। आज सीताराम विधायक जो है पिछली बार जो सेकेंड में आया था rjd तरफ़ से वो तो अपने ही एरिया में ज़ीरो पॉइंट पे आउट हो जाता है।
हम्म
वहीं से बीस हज़ार पच्चीस हज़ार से पाछा चलता है। आप खजौली में आते आते उन उतना है नहीं खजौली खजौली ब्लॉक में आधा पंच चौदह ठो panchayat है सात ठो चला जाए बाबूबरही विधानसभा में सात ठो है खजौली में।
हम्म
तो सात गो में आप कितना मैनेज कर लीजिएगा?
हम्म।
मैनेज तो हो नहीं पाता है। अब बीस बीस हज़ार पच्चीस पच्चीस हज़ार से आप अपने क्षेत्र में पीछे हैं तो कहाँ से चुनाव जीतिएगा? इसीलिए इस बार हम चाहेंगे कि तेजस्वी जी चाहे लालू जी किसी नया उम्मीदवार को टिकट दे।
इस एक मिनट, आपसे राजद से भी नाराज़गी है, भाजपा से भी नाराज़गी है, तो फिर उम्मीद किससे है यहाँ पे?
हाँ। उम्मीद कोई क्षेत्रीय को दे युवा को दे।
कौन है फिर?
एक तो है ना प्रदीप प्रभाकर।
ये कौन है? नाम भी नहीं सुना आदमी इनका।
कभी आज तक चुनाव हुए नहीं लड़ता, नाम कैसे सुनिएगा?
तो फिर कौन है ये?
और समाज सेवी है। हम हम
क्या किए ऐसा समाज के लिए समाज सेवी बताइए जरा।
क्या काम किया? आज तो कुछ कोई पोस्ट पर चाहेगा तो इसके बाद ना काम करेगा।
ऐसे समाज सेवा का मतलब ये नहीं होता कि पोस्ट पर रहेंगे तभी काम करेंगे।
हाँ होता है ना, जैसे मेरा कोई प्रॉब्लम हुआ हम उनसे उन, उनके पास गए, मेरा ऐसा ऐसा काम है, वो एक बार फ़ोन किए, काम मेरा हो गया।
समाज सेवा का मतलब क्या करते हैं वो? अच्छा।
मेरी वाइफ जब कहती हॉस्पिटल में थी, फ़ोन किए डॉक्टर साहब तो
हम्म हम्म। काम कर दिए।
काम कर दिए प्राइवेट में।
मतलब सिर्फ़ आपके साथ ही किए कि और बाकी लोग के साथ भी सेवा करते हैं वो?
अरे मेरे मेरे मेरा काम हुआ, हम अपने का नहीं रिस्क लेंगे ना जी।
हम्म
अब हम पूछने के लिए थोड़ी ना जाते हैं आम पब्लिक से जो आपका काम हुआ कि नहीं हुआ, हम तो नेता नहीं है।
हम्म।
और जिनको काम है, आपको अगर ज़रूरत होगा तो आप नहीं जाइएगा, अगर अपने नेता के पास ज़रूर जाइएगा।
हम्म हम्म।
मेरे पास मेरा भी ज़रूरी था, हम अपन गए, मेरा काम हो गया।
आप लोग सीताराम यादव को नेता नहीं मानते हैं प्रदीप जी को नेता मानते हैं।
मानते थे, लेकिन एक उस पंचवर्षीय में मानते थे, लेकिन अब नहीं। उस वक्त जीत वोट दिए, पहली बार हम वोट गिराए, उसको हम वोट दिए थे, विधायक बना था।
हम्म हम्म।
पाँच साल में एक बार भी नहीं आया।
काम ही नहीं किए कुछ।
काम वही तो कह रहे हैं, जो काम तो आप देखिए रहिए। हाँ, एक हम लोग के ग्राउंड पे टूर्नामेंट हुआ था, वो आया माइक पकड़ा, बोला इक्यावन सौ रुपया हम युवा युवा सदस्य सबको अपने रूप से चंदा के रूप में देंगे, यहाँ चापाकल होगा ग्राउंड पे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म
यहाँ ग्राउंड है हम लोग का, बहुत बार स्टेडियम के लिए मांगे, सांसद विधायक कितना आया, मंत्री संतरी सब, कोई कुछ नहीं किया।
हम्म। अच्छा।
और सीताराम यादव इक्यावन सौ रुपया गछ लिए, गछ के अभी तक नहीं दिया है। आ अरुण शंकर विधायक भवन गछ के नहीं दिया है अभी तक।
हम्म।
आ ये भी पाँच साल हाँ वर्तमान में है, तब किससे उम्मीद रखे बताइए?
हम्म। जो वर्तमान में विधायक हैं अभी। तो वोट मांगने आएँगे तो बताइएगा ना।
बताइए आगे खड़े नहीं होगा, खड़े नहीं है।
हाँ जी अरुण जी काम नहीं किए हैं क्या यहाँ पे?
नहीं सर काम तो नहीं कुछ नहीं किया।
तो ऑप्शन में किसको देख रहे हैं दो हज़ार पच्चीस के विधानसभा चुनाव में यहाँ पे?
नया कैंडिडेट चुनिए ना सर।
नया में कौन?
प्रदीप कुमार प्रभाकर है।
ये कौन है?
ये समाज सेवी है।
अच्छा और सीताराम यादव?
वो भी समाज सेवी विधायक उससे पहले भी रह चुके हैं।
हम्म हम्म।
दो बार उनको वोट दिए लेकिन काम नहीं हुआ है। दस यहाँ हाई स्कूल बना है बारहवीं तक लेकिन दसवीं का क्लास कंप्लीट नहीं किया है।
हम्म हम्म। तो आप लोग चाहते हैं कि प्रदीप जी को टिकट मिले?
जी जी पर
कौन सी पार्टी से?
राजद से।
राजद से।
जी।
तो तेजस्वी यादव ऐसे ही टिकट दे देंगे?
नहीं तो नहीं देगा तो दूसरा को मिलेगा तो हम लोग वोट नहीं करेंगे सर। वो बात क्या है।
अच्छा। इस panchayat में कितना वोटर्स हैं?
सात आठ हज़ार लगभग है।
सात आठ हज़ार।
जी।
ज़्यादा क्या नाम हुआ भैया?
सर राजेश कुमार यादव।
राजेश जी ये बताइए मतलब पक्षपात मत कीजिएगा यहाँ पे। ठीक है ये अभी जो चुनाव होने वाला है विधानसभा का 2025 में ये बताया जा रहा है कि।
कभी भी मतलब वोटिंग वोट हो सकता है मतलब ऐलान हो सकता है डेट का। इसको लेकर क्या सोच रहे हैं आप लोग? किसको मतलब वोट देने वाले हैं यहाँ पे?
हमारे यहाँ तो अभी तक जो हमारा रुझान रहा है, जो हम देखे हैं, जितना भी कैंडिडेट आया है, सब आता है वोट के समय में ऐसे करेंगे वैसे संग करेंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
जीतने के बाद भी हम लोग बुलाते हैं, ऐसा नहीं है जो हम उनको छोड़ते हैं, क्योंकि हमारे तरफ़ से वो गार्जियन के रूप में एक हमारे गाँव में टूर्नामेंट होता है या यहाँ कुछ आयोजित करते हैं हम लोग तो उनको इनवाइट करते हैं। एक छोटा सा भोज भी करते हैं तो उनको इनवाइट पे बुलाते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
आते हैं सब, आए खाए और चल दिए, हाथ धोए और चल दिए।
हम्म हम्म। हम्म
ये एक अच्छा जो हम ये करेंगे वो करेंगे, क्योंकि हमारे रीजन में जो हम देखे हैं, यहाँ हमारे बगल में एक ग्राउंड है हाई स्कूल का, वो अब हाई स्कूल हो गया है।
हम्म हम्म।
वहाँ पे अभी तक दसवीं का शिक्षक और क्लास नहीं चालू हुआ, न भवन बना है।
हम्म हम्म।
वो बारहवीं तक हो गया वो स्कूल, अभी तक दस दसवीं कागज़ पे हो गया है, लेकिन भवन अभी तक नहीं बना है।
अच्छा। कागज़ पर हो गया है? अच्छा।
न वो बारहवीं का तो छोड़ ही दीजिए, अभी तक दसवीं का भी कंप्लीट कर दे तो हम लोग सोचेंगे जो चलिए कुछ कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद भी ग्राउंड पे हम लोग टूर्नामेंट कराते ही रहते थे। ये मिनी स्टेडियम भी घोषित हो गया और बन भी गया।
हम्म।
उस मिनी स्टेडियम का हालत जा कर के देखिए, ऐसा बद से बदतर बना दिया गया है ये लोग, जो उस पर आप खाली पैर चल नहीं सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अगर नहीं हो रहा है तो आप पाँच मिनट के लिए हमारे साथ चलिए, हम उनको दिखाते हैं आप।
तो यहाँ पर इस बार वोट दो हज़ार पच्चीस में आप लोग भाजपा को दीजिएगा कि राजद को दीजिएगा कोई तीसरा आदमी?
देखिए, हमारे नज़र में जो समाज सेवी है, जो हमारे नज़दीक काम करने वाला है, वो भाजपा से आए या rjd से आए, हमको उससे फर्क नहीं है, हमें काम होना चाहिए।
हम्म। तो फिर आपके नज़र में समाज सेवी कौन है वो?
हमारे नज़र में एक प्रदीप प्रभाकर करके है, जो हम लोग कुछ भी होता है फ़ोन करते हैं तो हमारे फ़ोन का वो रिस्पॉन्स या जो भी होता है, जा कर के हो, जा कर के हो, वो काम कर रहे हैं।
अच्छा। ये कौन से जाति से आते हैं?
क्या हमको उनको प्रदीप प्रभाकर के नाम से जानते हैं, जाति से हमको उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम जो काम करने लायक आदमी हैं हम उनको पसंद करेंगे।
अच्छा।
आइए काम कीजिए, आपका मोस्ट वेलकम है।
हम्म हम्म।
नहीं काम कीजिएगा तो आप जातिवाद का नारा लेकर के घूमते रहिएगा, वोट नहीं होगा।
ये कौन सा जगह हुआ?
ये खजौली प्रखंड का बेता ककर घाटी panchayat, वार्ड नंबर दो, ठेंगा गांव।
अच्छा चाची एक है। चाची मुँह छुपाए खड़ी हैं। क्या नाम हुआ? अरे बोलिए बोलिए। अच्छा नहीं बोलेंगी कोई बात नहीं। एक युवा भी है हमारे। क्या नाम हुआ भाई साहब आपका?
मेरा नाम तो संतोष कुमार यादव।
एकदम स्माइल कर रहे हैं। तो पच्चीस में जब चुनाव होगा विधानसभा का तो किसको वोट कीजिएगा आप लोग?
देखिए, जो हमारे लिए education की बात करें, यहाँ का स्वास्थ्य की सेवा की बात करें, यहाँ पर प्लेग्राउंड की बात करें, मान के जिस क्षेत्र में विकास हम तो देख रहे हैं लगभग जब से हम लोग बड़ा हुए हैं, जब से वोट हम डाल रहे हैं, तो यहाँ पर जो education की जो बात है, तो कोई पार्टी जल्दी यहाँ पर आता है तो बात करके चला जाता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कोई जो मेन फैक्ट जो बात होता है उस पर कोई नहीं बात कर रहा है।
हम्म हम्म।
जैसे स्वास्थ्य हुआ, जो ग्रामीण में बहुत सारा प्रॉब्लम है स्वास्थ्य का, जैसे हम लोग का अस्पताल हुआ तो यहाँ से पाँच किलोमीटर की दूरी पर है, कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो वहाँ पर हम लोग को जाना पड़ता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
panchayat में कोई व्यवस्था नहीं है। ठीक है, यहाँ का मान कर चलिए कोई भी प्रतिनिधित्व खड़ा हुआ है, जीता है, तो पाँच साल वो तो जीत के जाता है, पाँच साल के बाद यहाँ नज़र नहीं आएगा। अब जैसे विधानसभा का चुनाव है 2025 में, तो देखने के देखिएगा जो हर एक पार्टी जो अपना अपना एजेंडा सेट करके आता है, इसके बाद फिर चुनाव होगा वो नज़र नहीं है।
हम्म। हम्म।
जैसे हमारे गांव में देखिए मिनी स्टेडियम तो बना है, अभी आप उसका देखिए मिनी स्टेडियम तो बन गया है, उसका देखते हैं अभी जा कर के कहीं रिपोर्टिंग कीजिएगा तो वहाँ पर देखिएगा हाल कैसा है। ठीक है, उतना इतना इतना वहाँ पर जो है क्या हो गया है, घास सब जन्म गया है, उसका कोई कम से कम जो है निदान होना चाहिए। उसके लिए जो है जो बना है सरकार की तरफ से फंड है, उसके निगरानी के लिए कम से कम जो है वहाँ पर ठीक करना चाहिए। और इसके बाद हाई स्कूल हुआ तो उसके बारे में लोगों को क्या करना चाहिए, जैसे यहाँ का जो अच्छी व्यवस्था हो पाए, तो ये नहीं मायने रखता है जो किस पार्टी से है किस पार्टी से है, जो हमारी education की बात करे, स्वास्थ्य की बात करे, मान के चलिए जैसे रोड की बात करें, इस जो सारा जो फैक्ट करेगा हमारे उसी के साथ हम लोग हैं।
तो आपके हिसाब से कौन है वो आदमी?
हमारे हिसाब से अभी जो कह रहा है, मान कर चलिए यहाँ से समाज सेवी कह रहा है, हम लोग तो उतना नहीं जानते हैं उनके बारे में, जैसे कह रहा है प्रदीप प्रभाकर जी है, तो हम मान कर चलिए हम तो यहाँ रहते नहीं हैं, ठीक है, गांव में हम बहुत कम रहते हैं, हम तो एजु, education हम पढ़ाई के लिए बाहर रहते हैं, बस जो ग्रामीण से हमको पता चला है वो कह रहा है, सब आदमी कह रहा है प्रदीप प्रदीप प्रभाकर जी जो है ना, जो समाज सेवी है, मगर अभी तक हमको उसके फैक्चुअल बारे में हमको पता नहीं है जो किस पार्टी से है, कैसे काम किया है, कैसे किया है, तो हम इस आधार पर हम नहीं बता सकते हैं कि आप वो फैक्चुअल आदमी हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। नहीं पता है। हम्म। चलिए, क्या नाम हो चाचा?
हमने।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो देखिए दो हज़ार पच्चीस का जो विधानसभा चुनाव होगा, उन लोगों का साफ तौर पे कहना है कि आ, ना rjd यहाँ पे काम किया है और ना ही bjp काम किया है, क्योंकि जिस जिस व्यक्ति को टिकट दिया गया है वो काम करने वाले लोग नहीं थे, आए और जीत कर चले गए। अभी भी bjp से जो अरुण प्रसाद जो जीते हुए हैं, अरुण शंकर, उन भी कुछ काम यहाँ पे नहीं किए हैं और ऐसे ही फिर चुनाव जीतने के बाद आएंगे और फिर चले जाएंगे, इसलिए उनको हम लोग वोट नहीं देंगे। और एक प्रदीप प्रभाकर जो नाम है काफ़ी चर्चा में है यहाँ पे, लोगों का कहना है कि वो समाज सेवी हैं और हमेशा हम लोगों को मदद करते हैं। चलिए बहरहाल इस खबर में इतना ही, आप बने रहे thepanchayat के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।